Chhattisgarh के Food Inspector Rajesh Kumar Vishwas वही अधिकारी जिन्होंने 21 मई को Kanker जिले के Paralkot Dam में पार्टी एंजॉय करते वक्त अपना फोन गिरा दिया था और उसे निकालने के लिए लाखों लीटर पानी बहा दिया था। इस मामले में पहले उन्हें सस्पेंड किया गया था। अब राज्य के सिंचाई विभाग ने उन्हें तिरपन हजार बानवे रुपए का भुगतान करने के लिए कहा है। इसमें दस हजार रुपए का जुर्माना भी शामिल है। हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक सिंचाई विभाग ने आदेश में कहा है कि Rajesh Kumar Vishwas ने बिना किसी अथॉरिटी की अनुमति के डीजल पंपों का इस्तेमाल कर पानी निकाला है, जो chhattisgarh सिंचाई एक्ट के तहत दंडनीय अपराध है। आज तक से जुड़े धर्मेंद्र महापात्रा की रिपोर्ट के मुताबिक ये नोटिस सिंचाई विभाग के जगदलपुर स्थित डिविजनल ऑफिस ने जारी किया है। विश्वास को ये राशि अगले 10 दिनों में देने का निर्देश दिया गया है। नोटिस में कहा गया है, 21 मई 2023 को Kanker जिले के Food Inspector विश्वास अपने दोस्तों के साथ सुंदर Paralkot Dam पर पिकनिक मना रहे थे। वहां उनका सैमसंग गैलेक्सी S23 phone, जो उन्होंने पचानवे हजार रुपए में खरीदा था, फिसल गया और डैम में गिर गया। अगले 4 दिनों तक विश्वास ने बिना किसी अधिकारी की अनुमति के अपने फोन को ढूंढने के लिए डैम से 4.1 मिलियन लीटर पानी निकाला, जो आसपास के गांवों में सिंचाई के लिए था। अपने निजी स्वार्थ के लिए विश्वास ने 4104 क्यूबिक मीटर पानी बर्बाद किया। इसके लिए उन्हें दस दशमलव पाँच शून्य रुपए प्रति क्यूबिक मीटर पानी की दर से तिरपन हजार बानवे रुपए का भुगतान करने के लिए कहा गया है। सिंचाई विभाग के पत्र में यह भी कहा गया है कि बिना अनुमति के पानी निकालने के लिए अधिकारी पर दस हजार रुपए का जुर्माना लगाया गया है। इस तरह विश्वास को टोटल तिरपन हजार बानवे रुपए 10 दिनों के अंदर कार्यालय में जमा कराने हैं। Kanker कलेक्टर प्रियंका शुक्ला ने इस घटना की रिपोर्ट मांगी थी और कथित रूप से डैम से पानी निकालने की मौखिक अनुमति देने के लिए उपमंडल अधिकारी जल संसाधन विभाग आरसी धीवर को कारण बताओ नोटिस भी जारी किया था। बाद में राजेश विश्वास को सस्पेंड किए जाने की खबरें आई थीं। आपके लिए तमाम जानकारी लेकर आई है हमारी साथी मनीषा। मेरा नाम दिव्यांशी है। देखते रहिए The Lallantop. बहुत बहुत शुक्रिया।